Hello student, welcome to my channel Ajab Gajab English. और आज हम डिस्कस करने लगे हैं poster making को। और poster making जो है हमारे CBSE grade eleventh and twelfth दोनों में ही आपके काम आ जाता है। और इस वजह से आज मैंने ये टॉपिक जो है वो पिक किया है क्योंकि काफ़ी डिमांड आ रही थी इस पर्टिकुलर टॉपिक की। तो चलिए अब हम poster making को डिस्कस करते हैं। poster making की इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिल में जितने भी डाउट होंगे ना poster making को लेकर, वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो ध्यान से बस समझते जाना। देखो, सबसे पहले ये देखो कि poster making है तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आएगा ना यार कि पोस्टर्स होते क्या हैं, ठीक है। तो हमेशा याद रखना poster क्या होता है ना, डिस्प्ले। देखो आपने पब्लिक प्लेसेस पे बहुत सारे डिस्प्ले देखे होंगे, ठीक है। वहाँ पे अनाउंसमेंट होती है, किसी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट लगी हुई होती है, ठीक है। मतलब क्या, देखो जैसे कि अगर आप अपने नियर बाय में देखो, चाहे आप बस स्टैंड चले जाओ, ठीक है, या सड़क पे घूम रहे हो, इतनी बड़ी बड़ी होर्डिंग्स लगी होती हैं, ठीक है, होर्डिंग्स लगी होती हैं, पोस्टर्स लगे होते हैं। उससे हमें क्या पता चलता है, किसी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट होता है। जैसे अभी हमारे पास क्या बोलते हैं, ओप्पो का न, ओप्पो का नहीं यार, एप्पल का नया वो फ़ोन लॉन्च हुआ है, एप्पल 14 ऐसे करके है, ठीक है। तो उसकी कितनी बड़े बड़े पोस्टर्स लगे हुए हैं कि इसकी मतलब वो क्या है, एडवर्टाइजमेंट है, ठीक है। या कोई अनाउंसमेंट होता है, जैसे कि, अ, अ, जैसे कि आप देखते हो कोई भी पार्टी जीतती है, ठीक है, कोई भी पार्टी जीतती है इलेक्शंस में तो वो thank you वाले पोस्टर्स लगा देती है, ठीक है। या फिर अगर उनकी गैदरिंग होने वाली होती कहीं तो उस चीज़ के poster लगा दिए जाते हैं, ठीक है, ताकि लोगों को अवेयरनेस हो जाए कि यहाँ पे ये चीज़ होने वाला है, ठीक है। और जब आप देखते हो कि, अ, जैसे ब्लड डोनेशन कैंप है या कोई आई चेकअप कैंप है, ठीक है ना, या कैंसर से रिलेटेड कोई कैंप है, तो उस चीज़ को भी हाईलाइट करने के लिए ना पोस्टर्स जो है ना वो बनाए जाते हैं। तो आप एक चीज़ को याद रखना, पोस्टर्स में क्या है, नोटिस होगा, एडवर्टाइजमेंट होगा और क्या होगा, इनविटेशंस होगा, ठीक है। कि अगर आप पोस्टर्स देखते हो तो उनका पर्पस यही तीन होता है, ठीक है, कि क्या हो जाएगा, या तो किसी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट करी गई होगी या कोई नोटिस जो पब्लिक के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब एक एक को तो नहीं हम जाके बता सकते ना भाई ये सही है ये गलत है, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, पोस्टर्स बना के बड़ी बड़ी लगा देते हैं, लोग जो है उसे देखते हैं और उनको उस चीज़ के बारे में पता लग जाता है। I hope कि what is poster जो है वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर आ जाता है पर्पस ऑफ poster. जो poster है ना वो लगाते क्यों हैं या फिर बनाते क्यों हैं, तो सबसे बड़ी बात जो है वो क्या है, सोशल अवेयरनेस, ठीक है। सोशल अवेयरनेस अगर आप देखोगे कोई भी है, चाहे एडवर्टाइजमेंट है, कोई नोटिस है या इनविटेशन है, तो वो किस लिए है, सोसाइटी के लिए है ना, कि सोसाइटी को उस चीज़ के बारे में पता लग जाए, ठीक है। या करंट अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है, कोई नीड है, ठीक है, तो उस चीज़ के बारे में जो सोसाइटी है उसे हमने अवेयर करना है। तो one by one door to door तो हम कर नहीं सकते, तो हम क्या करते होते हैं, हम poster जो है, बड़े बड़े poster जो है हर जगह चिपका देते हैं, ठीक है। और टू एडवर्टाइज मतलब क्या, एडवर्टाइजमेंट्स के लिए भी, एडवर्टाइजमेंट के लिए अभी मैंने जब डिस्कस किया कि what is poster, वहाँ पे भी बताया था कि एडवर्टाइजमेंट हो जाए, नोटिस हो जाए, ठीक है ना, इन सभी के लिए हम poster का यूज़ करते हो। तो पर्पस ऑफ poster भी आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या ज़रूरत है, हम क्यों पोस्टर्स बनाते हैं, ठीक है। फिर आ जाता है ड्राफ्टिंग ऑफ poster, ठीक है। ड्राफ्टिंग का मतलब क्या हो गया कि poster जो है ना वो हमने बनाना कैसे है, ठीक है। कि कुछ हमें रूल्स रेगुलेशंस तो आप नहीं कह सकते हो, बट हाँ कुछ हमें पॉइंट्स जो है हमेशा अपने माइंड में रखने पड़ते हैं कि भाई ऐसा poster होना चाहिए, ठीक है। तो poster कैसा होना चाहिए, पहले तो यार कलरफुल होना चाहिए, ठीक है, अट्रैक्टिव होना चाहिए, टेम्पटेटिंग होना चाहिए, मतलब क्या कि ढेर सारे कलर्स का यूज़ करो, ठीक है, उसके बाद पिक्चर्स लगाओ, ठीक है, तो ऐसा होना जिससे लोग अट्रैक्ट हो, ठीक है, उस चीज़ के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाएं, ठीक है। ये क्या है, अटेंशन ऑफ द रीडर। कोई भी रीडर्स है, ठीक है, अगर वो किसी चीज़ को देख रहा है, ठीक है, तो आप कैसे देखते हो, आप एक चीज़ देखते हो, अगर बहुत सारी चीज़ें लिखी जाएं सिर्फ, ठीक है, तो रिटर्न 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 हो तो आप उसमें इंटरेस्ट नहीं लोगे, लेकिन कुछ पिक्चर्स हो तो उस चीज़ को हम देखते हैं और फिर क्या करते हैं, हम अप इमेजिन करना शुरू कर देते हैं और अपना जो हमारा माइंड है ना वो काम करना शुरू कर देता है। आपने लाइन भी सुनी होगी कि जो पिक्चर्स होते हैं ना वो ज़्यादा बोलते हैं, ठीक है, एज कंपेरिजन टू वर्ड्स, क्योंकि पिक्चर्स में वो डायरेक्टली हमें इमोशंस दिख जाते होते हैं, ठीक है। तो जब भी आप poster को ड्राफ्ट कर रहे हो, poster बना रहे हो ना, तो कलरफुल बनाना, उसको अट्रैक्टिव बनाना, ताकि क्या हो जाए, लोग जो है ना उसकी तरफ जो है अप मतलब कि अट्रैक्टिव फील करे, लोगों का अटेंशन वो कैच कर सके, ठीक है, लोगों के इमेजिनेशन पे अफेक्ट करे, ठीक है, और लोगों के माइंड में, मतलब माइंड में इतना ज़्यादा अफेक्ट करना चाहिए ना कि लोग सोचने पे मजबूर हो जाएँ, ठीक है। उसके बाद याद रखना, जो आप poster बना रहे हो ना वो ऐसा होना चाहिए कि जो आप अल्फ़ाबेट या जो भी आप वर्ड्स या कोटेशंस यूज़ कर रहे हो वो इतने बड़े, मतलब उनका फॉन्ट होना चाहिए ना कि अगर दूर से भी बंदा उस चीज़ को देखे तो उसको समझ में आ जाना चाहिए, वो आराम से रीड कर सके। ये नहीं कि छोटे-छोटे आपने वर्ड्स लिख दिए, छोटे-छोटे अल्फ़ाबेट्स लिख दिए, दूर से बंदे को क्लियर ही नहीं हो रहा कि आपने लिखा क्या है, ठीक है ना। इस चीज़ को ध्यान रखना। उसके बाद सारी की सारी डिटेल्स जो होती है ना वो poster में नहीं दी जाती है, बल्कि जो जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है ना उस पर्टिकुलर टॉपिक की, वही चीज़ जो है सिर्फ आपके पोस्टर्स में दी जाती हैं। आई बात समझ में? अब देखो आगे क्या कहता है, main features of poster. Posters के मेन फीचर्स क्या हैं, तो सबसे पहले क्या है आपका लेआउट। लेआउट का मतलब क्या हो गया आपका, जिसमें क्या देखो आई कैचिंग और विजुअली अट्रैक्टिव, मतलब जो भी चीज़ आप यूज़ करोगे, ठीक है, अगर मान लो ये देखो ये मैंने बनाया, ये poster का है, ठीक है, poster बना लिया मैंने, तो यहाँ पे जो भी चीज़ें मैं यूज़ करूँगी ना वो क्या होना चाहिए, आई कैचिंग होनी चाहिए, उसमें प्रॉपर एक टाइटल होना चाहिए, ठीक है, स्लोगन्स भी आप यूज़ कर सकते हो, छोटे छोटे वर्ड्स भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, इवन आप ड्राइंग्स भी कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? इस वजह से ना, ताकि लोग जो है ना इस चीज़ की तरफ अट्रैक्ट हों और उसे एक बार पढ़े तो सही। अगर देखो आपकी कोई भी चीज़ अट्रैक्टिव नहीं होगी, लोग उसको इग्नोर कर देंगे, इग्नोर कर देंगे तो पढ़ेंगे नहीं। तो अगर आप poster ऐसा बनाओ कि लोग उसको देख कर एक बार तो ना एक मिनट देखें उसको ध्यान से कि अरे ये क्या चीज़ है भाई, क्यों लगाया लोगों ने, ठीक है, फिर उसे रीड करे, उसे समझे, फोटोज़ को देखें, ठीक है ना।
इस चीज़ को कहा गया है कि आप इस तरीके से बनाओ ना कि आई कैचिंग हो, बस देखते बंदा एक बार तो उसको देखे, दो मिनट अपने लाइफ का उस poster के ऊपर जरूर स्पेंड करे, ठीक है। उसके बाद क्या कहता है, डिफरेंट साइज के लेटर और शेप, जैसे आप देखते हो ना, जैसे आप इसी पर्टिकुलर पिक्चर में देख लो, ठीक है, ये जो मेरी स्लाइड है, यहाँ पर फॉन्ट कोई और है, यहाँ पर फॉन्ट कोई और है, यहाँ पे तीन चार कलर भी मैंने यूज़ करे हैं, ठीक है, किस लिए, ताकि अट्रैक्टिव लगे। आ रही है ना बात समझ? तो वही चीज़ कहता है साइज का भी डिफरेंट डिफरेंट रखो, शेप्स भी रखो, उसके बाद फॉन्ट भी अलग अलग रखो, ठीक है, प्रॉपर स्पेसिंग वगैरह। मतलब क्या है, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है बच्चे कि आपने जब भी poster बनाना है ना तो ऐसा होना चाहिए जो आई कैचिंग हो, प्रॉपर चीज़ें क्लियर हो, ठीक है। उसके बाद आप डिफरेंट डिफरेंट और किस तरीके से उस चीज़ को बनाओगे, क्या है, आप उस चीज़ को बनाने के लिए, आई कैचिंग बनाने के लिए क्या क्या यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप ड्राइंग कर सकते हो, स्लोगन्स लिख सकते हो, है ना, टाइटल दे सकते हो, डिफरेंट कलर्स यूज़ कर सकते हो, डिफरेंट फॉन्ट यूज़ कर सकते हो, जो आपका मतलब कि लेटर्स और अल्फ़ाबेट्स है, ठीक है, उसके जो साइज़ है उसको बड़ा छोटा कर सकते हो, क्यों, ताकि वो चीज़ अट्रैक्टिव लगे। आई बात समझ में? फिर आ जाता है, देखो, फिर आ जाता है कंटेंट, कि उसका जो कंटेंट है poster making का वो कैसा होना चाहिए। जो थीम है ना और सब्जेक्ट ऑफ द poster, उस चीज़ पे पूरा फोकस रखना कि जब भी आप कंटेंट बना रहे हो तो कंटेंट, आप कंटेंट का मतलब क्या हो गया कि उसके अंदर क्या है, ठीक है। लेआउट तो हमें पता लग गया कि भाई ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। देखो लेआउट तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसा कर लेना वैसा कर लेना, अब आएगा कर तो लेना बट करना क्या है, तो हमें कंटेंट पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। तो कंटेंट हमेशा याद रखना, थीम बेस उठाना, ठीक है। जैसे सीधी सी बात है, थीम बेस है तो थीम बेस जैसे कि आपका ब्लड डोनेशन वाला ही हो गया, ठीक है। तो थीम बेस उठाओगे ना, सब्जेक्ट के ऊपर poster बनती होती है कोई भी, जैसे हमारी फीमेल फेटिसाइड होगी, ड्रग एडिक्शन हो गया, ये थीम है ना, इससे रिलेटेड आप देखते हो कितने सारी चीज़ें आगे सब डिवाइडेड हो जाते हैं, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर थीम को आप अडॉप्ट करो, उसके बाद उसके ऊपर poster बनाओ, ठीक है। उसके बाद क्या कहता है, जो भी डिस्क्रिप्शन है या डिटेल्स है, ठीक है, उस थीम से रिलेटेड वो हमने लिखना है, ठीक है। और अगर मान लो कोई हम इवेंट है कि जैसे मान लो कि अगर हम एक सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, ठीक है, ड्रग एडिक्शन को लेके, तो ऑब्वियस सी बात है हम ये तो बताएंगे ना भाई कि जो सेमिनार है उसका टाइम क्या है, डेट क्या है, वेन्यू क्या है, ठीक है, वहाँ पे चीफ गेस्ट कौन है, ठीक है, और ये सेमिनार जो है वो किसने, मतलब किसके द्वारा जो है या कौन है जो इस सेमिनार को प्रेजेंट करवा रहा है, ठीक है, ऑर्गेनाइजर जो है वो कौन है, ये सारी चीज़ें आप उसमें अच्छी तरीके से मेंशन करते हो, ठीक है ना। तभी तो तभी तो लोगों को अवेयरनेस आएगी ना, और आपका जो सेमिनार है, ठीक है, किसी भी टॉपिक के लिए वहाँ पे लोग इकट्ठे होंगे। अगर आपने प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी, टाइम नहीं बताया, डेट नहीं बताया, वेन्यू नहीं बताया, तो आपका इवेंट तो फेल ही होगा ना। तो इस वजह से जब भी आप कंटेंट बना रहे हो ना poster की, ठीक है, कि हमने क्या क्या लिखना है इसके अंदर, तो उस चीज़ को ध्यान रखना, थीम के ऊपर आपका कंटेंट होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद अगर आप इवेंट के लिए बना रहे हो टाइम डेट वेन्यू तो ज़रूरी है यार, ठीक है। उसके बाद who is the organiser of that particular event, ये भी आपको लिखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फिर आगे है यहाँ पर क्या, एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशंस में क्या है कि क्या क्या चीज़ें, देखो आप फ्रेज यूज़ कर लो, स्लोगन यूज़ कर लो, ठीक है। उसका लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर लो। जैसे कि नो डाउट कई बार होता है ना कि हम इंग्लिश में लिखते रहते हैं सारी poster, वहाँ पर भी हम लिख देते हैं जल ही जीवन है, ठीक है, ऐसे तरीके से, मतलब इंग्लिश में भी आप हिंदी यूज़ कर देते हो ना, ठीक है, उस तरीके की बात कही जा रही है, ठीक है, कि उस तरीके की लैंग्वेज भी आप यूज़ कर सकते हो जिससे लोग जो है ना वो फेमिलियर हैं, ठीक है। उसके बाद क्या कहता है, क्रिएटिविटी, ठीक है, in term of content and design. ऐसा नहीं कि यार बस लिख दो, ठीक है, आपने ना पैसेज नहीं लिखना, ठीक है, कोई ऐसे नहीं लिखना है कि बंदा ना उस poster को देख के कहे क्या टाइम पास है और कितना बकवास बनाया है, ठीक है, और गालियाँ दे आपको, ऐसा नहीं करना है। अदरवाइज ना आपके poster एक दिन में फाड़ देंगे, एक दिन भी नहीं रहेगा, चौबीस घंटे तो बहुत बड़ी बात होती है, आधे घंटे से पहले पहले आपके poster फाड़ दिए जाएंगे, ठीक है, उस चीज़ का ध्यान रखना। इसलिए जब भी आप कंटेंट लिख रहे हो तो बहुत अच्छे तरीके से लिखना, ठीक है, प्रॉपर सोच के लिखना, कंटेंट को डिज़ाइन कर लेना, ठीक है। उसके बाद उसको सीक्वेंस वाइज लिखना। सीक्वेंस वाइज का क्या मतलब है, जैसे मैं ह्यूमन बीइंग की बात करूँ, पहले हम पैदा होते हैं, ठीक है, फिर हम नर्सरी क्लास में पढ़ते हैं, फिर one two three four up to twelfth जाते हैं, फिर ग्रेजुएशन, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, फिर शादी वादी हो जाती है, जॉब जॉब है ना, तो ये प्रॉपर सीक्वेंस है ना। ऐसा तो नहीं होता कि हम पैदा हो जाते हैं फिर हमारी शादी हो जाती है, ठीक है, हम फर्स्ट क्लास में आ जाते हैं, ऐसा तो कभी भी नहीं होता है ना। तो हमेशा सीक्वेंस वाइज चला करो, ठीक है। उसके बाद ठीक है फिफ्टी वर्ड से ज़्यादा मत लिखना यार, ठीक है। ओवरऑल वर्ड्स जो होता है ना वो पचास ही होते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा करोगे हौच पौच हो जाएगा, बहुत ही घटिया बन जाएगा और सिर्फ मिलेंगी गालियाँ ही गालियाँ, किसी ने आपके पोस्टर्स को नहीं पढ़ना और आपके poster फाड़ दिए जाएंगे। फिर देखो अब मैं आपको एक सैम्पल बता रही हूँ, ठीक है, सैम्पल बता रही हूँ जिससे आपको थोड़ा हेल्प हो जाएगा कि किस तरीके से हमने poster जो है ना वो डिज़ाइन करना है। देखो प्रिपेयर करना है हमने एक poster, ठीक है, जिसमें हमने अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल या फिर आप कह रहे हो डेंजर ऑफ कंज्यूमिंग अल्कोहल, ठीक है, ड्रग एडिक्शन पे ये जो है वो poster है, ठीक है। सीधी सी बात है, कंज्यूमिंग ऑफ अल्कोहल है मतलब क्या है, ड्रग एडिक्शन ही तो है ना यार, ये भी तो, ठीक है। तो हमने अब इस चीज़ को सेंटर में रख के, इस थीम को सेंटर में रख के एक poster बनाना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे देखो एक poster बनाया, देखो अब ये देखो से नो टू अल्कोहल, ठीक है, से it now, अभी बोलो अल्कोहल को नो, इस तरीके से कैची हेडलाइंस बना ली। ये देखो ये इस तरीके के पिक्चर्स लगा लिया, यहाँ पे आपने कुछ स्लोगन्स भर दिए, ठीक है। उसके बाद देखो कोई कैंप अगर हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो उसका है, ठीक है। उसके बाद who is the organiser, उसकी हमने इन्फॉर्मेशन दे दी, डिटेल्स दे दी, तो हमें क्या है अवेयर हो गया। क्या है मतलब ये इवेंट भी है, poster भी है, और इसमें क्या हो रहा है ना कि लोगों के ये चीज़ करा जा रहा है, अवेयर किया जा रहा है कि भाई जो आप अल्कोहल या फिर ड्रग्स आप यूज़ कर रहे हो ना, इससे आपकी लाइफ जो है वो क्या है, ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम poster को क्या करते हैं, डिज़ाइन करते हैं। और ये जो है आपके सीबीएसई में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये थ्री मार्क्स में आता है, ठीक है, थ्री टू फोर मार्क्स में उठाते हैं। तो इस चीज़ के लिए आप प्रिपेयर रहो, अगर आप प्रॉपर चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपके full out of full marks आ जाएंगे सीबीएसई के।
फाइनल एग्जाम्स में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे है picture speak louder than words, ठीक है ना, ऑब्वियस ही बात है। अगर मैं आपको ये वाला पिक्चर दिखाऊं, बच्चा पार्टी रुक जाओ, ये देखो ये जो पिक्चर है, अब इस पिक्चर को देख के कुछ ना कुछ तो समझ में आ रहा है ना। तो इस वजह से कहते हैं कि जब भी आप poster बना रहे हो तो पिक्चर्स तो ज़रूर भरना। यहाँ पे नो डाउट मैंने ब्लैक कलर ही यूज़ करा है, आप यहाँ पे कलरफुल जो है पेन यूज़ करो, ठीक है। बट याद रखना कभी भी रेड पेन और ग्रीन पेन अपने फाइनल एग्जाम्स में यूज़ मत करना, ठीक है ना। आप क्या करो, पेंसिल ले जाओ, ब्लैक पेन हो गया, ब्लू पेन हो गया, ठीक है, उससे शेडिंग वगैरह करके अच्छा अच्छा सुंदर सुंदर सा ना फॉर्मेट, सॉरी सुंदर सुंदर सा जो ये आपका poster है वो बना दो बहुत अच्छे तरीके से, आपको full out of full marks आएंगे। बस मेन है यार थीम को ध्यान रखना। मैंने आपको ड्रग एडिक्शन का थीम दिया है, मैंने ये बनाया, ठीक है, जितना मेरा दिमाग काम किया। आप लोग तो आजकल के बच्चे हो यार, हम लोग तो पुराने मॉडल हैं, आजकल के बच्चे इतने ज़्यादा क्रिएटिव हैं, ठीक है। तो आप अपनी क्रिएटिविटी करो और अच्छा सा poster डिज़ाइन करो। And one more thing I want to tell you, हमेशा याद रखना ये जो ड्रग एडिक्शन वाला मैंने यहाँ पे यूज़ करा है ना बच्चे, उसका मेन रीज़न पता है क्या है? आजकल जो लोग हैं, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा लोग क्या कह सकते हो, यहाँ पर जो हमारे यूथ हैं, ठीक है, जो हमारे बच्चे हैं, ठीक है, वो भी ड्रग्स में आ, मतलब इन्वॉल्व हो रहे हैं, जिसकी वजह से फैमिलीज़ ख़त्म हो जा रही हैं, ठीक है। तो मैं सभी को रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ हेल्दी खाइए, ठीक है, हेल्दी रहिए, अपनी फैमिली को प्रायोरिटी दीजिए, क्योंकि इन सब से जब नुकसान हो जाता है ना यार, तो उसकी भरपाई नहीं हो जाती है, ठीक है। क्योंकि ना आप सब कुछ ठीक कर सकते हो, ठीक है, आपकी फेल हो जाओ पेपर में, आप दोबारा पेपर दे दो, कोई बंदा बीमार है दोबारा वो ठीक हो जाएगा, कुछ भी है ना, कुछ भी कुछ भी कुछ भी, सब चीज़ जो है वो ठीक हो जाती है। लेकिन अगर कोई बंदा मर जाता है ना यार, तो वो कभी वापस नहीं आता। डेथ का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, अपनी फैमिली को प्रायोरिटी देना, ठीक है, उसके बाद अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी दो, ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व ही ना हो, क्योंकि जाने वाले चले जाते हैं बच्चा पार्टी, लेकिन जो पीछे रह जाता है ना उनका कुछ नहीं बचता यार, ठीक है। क्योंकि लाइफ है, no doubt we are not permanent here, but ऐसा मत करो कि जिसने, ठीक है, जिसने आपको पैदा किया ना उसको रिग्रेट रहे कि यार मेरी ऐसी क्या गलती थी जो बंदा ड्रग्स वगैरह में फंस गया है, ठीक है ना। देख एक चीज़ और यहाँ पे बताती हूँ, जब हम कोई जॉब छोड़ते हैं, कोई स्कूल छोड़ते हैं, तो आप प्रिंसिपल को बताते हो ना कि हम स्कूल छोड़ रहे हैं, ठीक है। जब आप कोई जॉब छोड़ते हो, आप जाके ऑनर को बताते हो ना कि मैं आपका जॉब छोड़ रहा हूँ। तो यार जब आप अपनी सांसें छोड़ने के लिए सोच लेते हो तो उस बंदे को क्यों नहीं बताते हो जिसने आपको वो सांसें दी है, your mother. कैसे कोई बंदा सुसाइड कर लेता है? जब आप पैदा अपने दम पे नहीं हुए तो आप अपना जीवन को ख़त्म कैसे कर सकते हो? तो नो डाउट थोड़ा सा इमोशनल हो गया, बट अभी मैंने काफ़ी मतलब फैमिली में देख रही हूँ, फैमिली में, नेबर्स में, ठीक है, सोसाइटी में इन सब चीज़ों को, ठीक है ना, तो it hurts me a lot. तो मैं बस सभी से ये रिक्वेस्ट करूँगी with the help of this particular video कि यार कभी भी ऐसा मत करना, ठीक है ना। इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व मत होना जिससे फैमिलीज़ ख़राब हो जाए, आपकी ज़िंदगी ख़राब हो जाए, ठीक है। एक लाइफ मिली है, हमेशा खुश रहिए, दो लोगों को खुश रखिए, ठीक है। बस यही मैं कहना चाहती हूँ। और अगर आपको लगे कि ये वीडियो देखकर आपका फ़ायदा हुआ है, आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ, ठीक है, तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। लेकिन एक बात, चाहे लाइक शेयर और सब्सक्राइब मत करना यार, बट अपनी लाइफ के साथ मत खेलना, यही कहूँगी, ठीक है। अपनी फैमिली को प्रायोरिटी दो, अपने आप को प्रायोरिटी दो, हमेशा खुश रहो और दूसरे को भी रहने दो। Thank you so much.